आज आपका लाइब कौन सा नंबर है लाइब नंबर पचीस है कि चौबिस है भाइया हो आज ये आपका ये लाइब नंबर है चौबिस 24 क्लास 9th N.C.E.R.T. मायद इंदी मीडियम, इंगलिस मीडियम, मराठी उद्दू कौनों मीडियम से वो बेटा तुमारे लिए है जाना कहीं नहीं देखो इकसरसाइज 2.5 चल रहा था राजा और एहम न प्रस्न संख्या चार तक तु लोग कहली रहा पताओ करे पाई रहाग नहीं कल पढ़ाए रहे न तुनो अब देखो इधर समझो अनूब बेटा पढ़ाई कर लो पढ़ाई कर लो कर लो बच्चा कर लो तुम्हें क्या बोलू मैं कर लो दादा कर लो देखो फूर नंबर का कल हमने कई पार्ट कर लिया था मतलब कई पार्ट का मतलब मैं वैसे बोल रहा हूं तीन पार्ट कर लिया था प्रदिन कर था ना एक-दोगू YOURS नहीं दू रहा था उसके बाशत कि चार और पांच में तुमको ना बढूक हम धर थींहीं, ठीक है चान कि चाहरा और पांच सुमार क्रोगे तो बिचावा यह चठावा पार्ट जो थोड़ा डेंजरस है пять हार विवर shajah पार्ट में तुम्हें आज बताऊंगा लिखो इसे वन अपान फोर ए माइनस वन अपान टू बी और प्लस वन दिख रहा है ना तुमको सबको लग राइग नहीं इसका हमें क्या करना है वैलू फाइंड करना है मतलब question मैं पढ़ लेता हूँ आब ये, क्यम ना कार वहीं ना, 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 ना मुझे beautiful नहीं दिखाना है जैसे हैं वैसे दिखने दो, मुझे बस वैसे भी कोई आंगे पिछे नहीं है जैसे हूँ मैं वैसे रहने दो देखो इसर अगे लुदे मतलब इनका expansion करना है क्या लिए उज करना है identity उज करनी है identity में तुम्हें बेटा बहुत अच्छे से पढ़ाया हूँ समझाया हूँ तुमको रगड़ रगड़ के लिकिन तुम समझो तब न देखो identity कौन सी है identity देखो इदर साइड में यह फर्मूला तुम पढ़े थे ना बच्चा यक्स प्लस वाई प्लस जेड का whole square बोलो हाँ बोलो हाँ पढ़े थे कुछ लोगों को तो अब कान खज़गा रहे पता नहीं पढ़े तक नहीं पढ़े थे देखो सुनो इसका फर्मूला है यक्स का square प्लस वाई का square प्लस जेड का square और प्लस यह बच्चा देखो यहां पर तुम यह चीज जान लो तुम्हें यहां पर जो दो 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 तीन बार जान लाएगा ना तुम्हें इसमें यक्स वाई जेड तीनु यूज करना है बस कुछ बच्चों को यह सूतर याद नहीं हो ता बड़ा लंबा लगता है तो बैटा देखो रटीके तो याद पचर करके लिख नाना या अब देखो कैसे हैंस तो तीनों को अब कर दीज एमक्ताना एंस के क्या वर्च लालब कर दिया सबका है जब यह यह समझ भी मैंने करद लिए ने और दूसरे में क्या को सबस्क्राइब नहीं deeper इसमें होगा बिटा 2XY, याद रखना X फिर सीरियल में Y, यह हो जाएगा 2XY, देखो अब Y तक हो गया है, याद रखना Y तक हो गया, अब बचे हैं अकेले चाचा Z, लेकिन अकेले तो कुछ होता है नहीं तुम्हें पता है, तो क्या करेंगे, 2XY न, फिर क्या करेंगे 2YZ, मतलब हम X को छोड़ेंगे, Y को फिर से लेंगे अगले में भी, तूतर रियाद करने के लिए तुम्हें जुकाड बता रहा हूँ, तो बच्चाई का हो जाएगा 2YZ, इतना होने के बाद इस पे भी यह कंपलिट नहीं होगा, नहीं, इस पे भी यह कंपलिट नहीं होगा, बैया यह तो इनका हो गया, यह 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 का हो गया, अभी Z वाले ददा का बचे है, इनका भी इंस्टा लगेगा नहीं, यह केस कर देंगे जाके, देखो, तो यह हो जाएगा 2 और Z, यह सबसे पहले रहेंगे, लेकिन अकेले थोड़ी रहेंगे, मैंने कहा नहीं, अकेले नह कर जाता है, अगर यह सुत्र समझोगे बच्चा, समझोगे तो तुम याद कर लोगे, बहुत आसान है, लेकिन अगर राजा तुम रटने को सोचे, कि हम रट लेंगे, तो आगे गाड़ी फसने वाली है, ठीक है, अनूप बच्चा पढ़ाई कर लो, तुम्हें पांच मिन सुन रहे हो न, पढ़ाई कर लो, अच्छी बाथ है, अच्छी बात है, पढ़ाई कर लो, पढ़ाई कर लो, कुछ हो जाएगा, वहां बाप कभी नाम रोसन होगा, और हमारा भी कहीं बता देना भूल चुक से करे भाग Families वहां भी देखता था मैं, हमारा भी लोग जां जा यक्स की जगह पर यक्स जगह की जगह पर लेकिन एक चीज तो यहां पे महां से ध्यान का न है यह सुल दियानwow the शबी dream ma इंस में रखो इससा जाण जगा निगा यह नहसे निशेवर समगाओं बिप्रेंख यह एक बटा है कमान कितना है जल्दी बोलो मैं यहां पर चाहे तो कहूं लिखवा दूं लिख लो इसको कोई मतलब नहीं है लेकिन मैं लिख दे रहा हूं लिखो यक्स कमान क्या है यहां से देखो एक बटा चाहरी है वाई कमान क्या है और जड़ कमान क्या है जल्दी जल्दी बोलो देखो कुछ कोसिस कर लो बेटा तुबहम सिंग पढ़ने आयो ना चलो देखो इधर Y का मान एक बटा दो है और B है लेकिन माइनस में है इसलिए माइनस जरूर लगाना ये बात अपने खोपड़ी में जेहन में बसा लो C का मान राजा देखो के ले वन है क्या है वन है बस हो गया मतलब हमने A B C के मान पकड़ लिए यहां लाला के इनको पटक पटक के लगा डालो चलो यहां पर मान रखने से कोई मतलब है नहीं क्योंकि जो कुछ निकलेगा इधर निकलेगा यक्स का मान रखो एक बटा चार A और इसका whole square देखो एक चीज यहां और समझो यहां धैर और साहस बना के रखना है मान रखते समय बिलकुल लूज पूज नहीं करना है अगर तुम इसको तेड़ा मेड़ा लिखे कचर पचर करे तो यह सब एक कम मिल जाएगा यह खिचड़ी हो जाएगा फिर तुम समझ ना पाओगे करना क्या है इसलिए इसे साफ साफ लिखना क्लियर कि भईया यह चाचा तो हाँ हिस्सा है यह फलाने दादा क्या यह मजलका क्या यह उन क्या हर किसी के नीचे एक-एक ध्यान से असपस्ट देखो किसका हो गया वाई वाई कमान कितना है बता वाई कमान यह है ना माइनस एक वटा दो बी whole square z का मान कितना है भई z का मान कितना है यहां देखो one है ठीक है यह one का whole square तो देखो अभी अभी मैंने सिर्फ इतने मान रखे हैं x का square y का square और z का square अभी यह तीनों जूर जार बैठे हैं इनका एक भी मान रखा नहीं गया है लेकिन यहां की situation देख के ऐसा लग रहा है हां ऐसा लग रहा है कि बेटा यह उधर अगर तीनों का मान रखोंगा तो आए गनी जगा नहीं है हमरे पास बहुतो बड़ी जगा है इक कैमरा हमें गर रहा है उधर ही ले चलना पड़ेगा तो चलो में ले चलता हम पहले जहां बचा भाए तक रख देता हूं तब मामें यहां से मान रखेईं कमान कितना है को ही बताया नीवन कि यक्स कमान कितना है यह पागल नहीं तो यह लिखा नहीं ता पहले से एक बटा चारे है न इनको कोष्टक में रखना अभी अभी नहीं अब यहां पर अगर तुम ध्यान दो तो बच्चा मैंने इसमें दो एक्सवाई कमान रखा है अभी यह दूइनों कुआरे बच्चे हैं इनकी भी करवा दो भाई कहीं से चलो देखो समझो थोड़ा कैमरा मुझे इधर करना पड़ेगा भाई कैमरा वाले कहां को भया आज ल बता दी है कौन किसका है अब इससे कोई मतलब हैनी किनारे से सारा मान रखना है देखो अगर समझ समझ के बच्चा पढ़ो गई इमानदारी से धीरे धीरे तो सब समझ में आएगा अगर तुम भागम भाग आये और चले गए तो फिर जाओ मोनिका रानी गुड इबनिंग बिल्कुल बहुत अच्छे हैं बस आप ही कमी थी इस कलास में और आप आ गई है तो फिर अब ये कलास रुकने वाली है नहीं कितना हो गया अब प्लस 2YZ तो भईया 2 को तो ऐसे 2 रख लो y कमां कितना है y कमां अभी मैंने तुम्हें बताया था मैं फिर नहीं बताने वाला हूँ y कमां ये है माइनस 1 बटा 2b p हो जाएगा माइनस 1 बटा 2b समझते चलो उधर देखो जगा छूट जा रही है मैं कहां दिखाऊं तुम्हें रुको मैं थोड़ा और उतर करता हूं देखो यहां पर अर्जेस्ट करना बहुत बड़ी बात है या तो मैं डबल लाइन में लिखूं लेकिन मैं डबल लाइन में लिखने वाला हूं नहीं चलो सारा मान रखके मैं तुम्हें दिखा देता हू थोड़ा इसे दूरी कर दो भाई, जू माउट कर दो थोड़ा, ये लो, जो भी दिखेगा तुम देख लो, आज सब कुछ लेकिन समझो, ठीक है, चलो, तो भाईया मैंने 2XY का सारा मान रख लिया था, ये इतना बन गया था, ये 2XY वाला इतना बन गया था, उसके बाद मे मैंने क्या किया था, उसके बाद में मैंने ये 2YZ का मान रख रहा हूँ, 2 का तो 2 ही रहेगा, Y का मान एक बटा 2B, मैनस में, Z का मान बाबु देखो, 1 है अकले, तो ये हो जाएगा 1, लेकिन अब इसके आगे लिखना संभव नहीं, उसके आगे लिखना संभव नहीं है, त तो जो 2Z X है न, इसका मान हम नीचे रख देंगे, दूसरी लाइन में, तो प्लस ये 2 और Z, Z का मान 1 है, Y X, Y X का मान इधर साइड में तुमें दिख रहा है, 1 अपान 4A, ये तनी ही मुख्य मेहनत थी इस कुईस्चन में, देखो कितना भी टाइम लग जाए बच्चा, ले तर आ गया है, बस मैं लिखने वाला हूँ, जल्दी कर दें, बाबु देखो, आप लोग को लाइक करना चाहिए, आपकी जिम्मेदारी है, ठीक है, अपनी जिम्मेदारी को आप समझते है, चलो, फटा-फट कलास को लाइक कर दो, बहुत जल्दी, चलो, तो भईया, यहां करने पर हो जाएगा बेटा, एक बटा 16 एक i2, ठीक है, क्योंकि हमने, बच्चपन से सिखाया गया, कि 4 i2 यह बढ़के चाचा होते है, ठीक है, समझ गए ना, चलो, जो, अगर भागम भाग करोगे, तो कुछ नहीं होने वाला, प्यार से समझोगे, बहुत से बहुत कुछ जाता है तो वह से समझो अभी प्लसublik Except here is square 1 जाना करेंना गाया बदा यह करोगे तो तुम्हें पता है यह जाएगा एक बदा चार थल्म की स्कौायर 1 का स्कौायर मतलब यह ऑन हो जाएगा तो स्कौायर करोगे तब रहानी हो जाएगा अब ये इतना हो गया डन याद रखना जितना मैंने खीचा इतना क्या हो गया डन हो गया अब बच्चा हमें इनको एक-एक को करना है नहीं समझ में आ जाएगा बिल्कुल टेंसन न लेना बोल देना कि नहीं आ रहा है बिल्कुल बोल देना देखो ये दो ऊपर है मतलब answer में है ये दो हर में है तो बेटा यहाँ पर अगर तुम ध्यान से देखो ये थोड़ा कठीन है विच्चा इसलिए कुछ बच्चे भाग जाएंगे मुझे पता है वो नहीं पढ़ेंगे क्योंकि उनको पढ़ना है नहीं इसमें थोड़ा तुम क्याना में दोस्का देना है कैंسल कर देना हैं अब देख放心 है और यहा पर बच्चा पलब सै ना समझ में आलेगा उपूयः का बहुरा है क्या कवेव्व देखो थी ठीन एक बार काम क्तल सितन tutte चारुजर्वर् का देखो नारे तो यह माइनस यहा法 देखो प्लस है यहां पर माइनस है तो बच्चा प्लस माइनस क्या हो जाता है माइनस हो जाता है तो यहां का जो चिन बनेगा तुम्हारा फाइनल में माइनस बनेगा क्या बनेगा मैनस हमने एक दो से दो तो काट दिया अब ये चार बचा है और ये A है और ये B है तो ये हो जाएगा बच्चा A B क्यों ये सही है या कहीं इसमें भी कुछ बोलचूक हो रही है हाँ कट जा तुम भी कट जा तुम भी कट जा या फिर एक काम और कर सकते हो तुम वो क्या है चाहते से डारेक्ट ना लिखो क्योंकि मैंने यहां डारेक्ट नहीं लिखा है तो यह चार के ऊपर वन लिख लो और A, B, साइड में रख दो भी क्योंकि मैंने यहां पे भी इधर ऐसे किया अब समझो अब समझो अब ये तो हमारा इतना हो गया देखो जितना करते जाओ उतना घेरते जाओ जितना करते जाओ उतना घेरते जाओ जिसे तुम्हें confusion ना हो ठीक है बच्चा समझ रहो ना बाबू देखो अब ये इतना देखो इतना इसमें अगर तुम ध्यान दो यह जो दो है इस दो से यह दो कट जाएगा और हमारा चिन्न यहाँ माइनस है यहाँ पे बिटा प्लस है तो प्लस माइनस फाइनल में क्या हो जाएगा माइनस हो जाएगा और सब कट पिट जाएगा अकेले भी बचेगा क्या बचेगा अकेले भी बचेगा उसे भी भी मत बोलना लेकिन नहीं क्योंकि दो भी होती तब भी भी बन दो अकेले भी अब नीचे वाले में आ जाओ, फाइनल देखो यह दो है गुड़े वन है और फिर गुड़ा का चिंद एक बटा फोर है इसका मतलब है बच्चा की जो दो है यह अंस में है यह जो फोर है यह हर में है कहने का मतलब इनका आईश्या रिलेसन बंजाया है यह उपन नीचे वाल बार पूर कोशिस होगी कि जो एकदम गदाहा से गदाहा लड़का है ना वो का भी समझ में आ जाए अब लेकिन तुम उससे बड़े खच्चर हो तो फिर अलग बात है है जो चलू यह ना ना गएगा है तो यह चिनन हैं पर फ्लस है तो प्लस ही रहे गा क्योंकि नहीं रहा है क्योंकि ना एक बटा दो और एक भाचैना अंसर तो हो गया लेकिन इसे थोड़ा सा और हम सुन्दर बनाЕंगे वैसे ऐसे भी छोड़ सकते हो कोई गलत नहीं है लेकिन इसमें थोड़ी गुंजाई से जो हम कर सकते हैं अबी वो मैं करूँगा जल्दी से देखो इधर स्क्रीन साथ लेलो करना चाहो तो कितना भी सही है इसमें कुछ गलत नहीं है जादा देखो समझो अखिलेश कुमारी पढ़ाई कर लो पढ़ाई कर लो भाया अराधना कुमारी दीपक ब्रो को बाद में देखना पहले इधर है देख लो हमें भी देख लो कुछ देर देखो इधर चलो यह आपका इसमें multiple होगा तो final में इसे आप ऐसे भी लिख सकते हो a का स्कॉार अपान 16 प्लस यह b का स्कॉार अपान 4 और प्लस 1 माइनस यह a b अपान 4 और माइनस b और प्लस a अपान 2 देखो दोनों answer लिख सकते हो आप उपर वाला भी लिख सकते हो अब 2.5 का 4 का 6 पार्ट है मैं इसे देख लेता हूँ 2.5 का 4 का 6 पार्ट हाँ ठीक है चलो इतना आ रहा है ना मनोज आ रहा कुछ समझ में गोरक साहनी बच्चा का है मूँ बना रहा है काला क्यों कर रहा है भई इसक्रीन साथ ले लो जल्दी से इसका मैं मिटाता हूँ बहुत जल्दी करो इसक्रीन साथ ले लो फटा फट देर ना करो देखो खाली मन सैतान काड़ा होता बेटा वो मैंने खुद अनुबो किया है दिमाग खाली रहेगा बहुत कुछ याद आता है पीते हुए गुजरे हुए काल आद आते हैं बहुत कुछ चीजें आद आती है अच्छी बुरी इसलिए माइंड को हमेशा बीजी रखो अपने अच्छे काम में प्रजट अपना बना के रखो कि मुझे इसके बाद क्या करना इने को नैने कुछ सोचने का कि गया समझे रहना कि नहीं थो नहीं यह समझेज़ नहीं गयुदहीर द्यान देना अभी तुम्हारी लाइफ आगे बहुत जादा जाने वाली इसलिए बता रहा हूं मिटाओं किरेज करने वाला हूं जल्दी करो जल्दी करो भाई अमन राज बेटा रिकोइस्ट बाद में बेजना पढ़ लो बाबू पढ़ लो गदाहा पढ़ लो खचर पढ़ लो तो यह आपका चार नंबर कुश्चन हो गया बच्चा मैं थोड़ा सा मिटाया हूं जो लिख रहे हैं वो लिख लें पसे तो स्क्रीन साट ले लिया करो मेरी मानों तो अच्छा रहेगा पाच्वे कुश्चन पर चलते हैं आप पढ़ रहे हैं कक्षानों की एंसी आरिटी मै सब्सक्राइब में कुश्चन नंबर फोर तक हो चुका है कुश्चन नंबर फाइप में हम लोग चल रहे हैं कि को इदर समझो बहुत कुछ सोचते हैं बहुत कुछ हो रहा है समय लाइफ में सोचना पड़ता है टाइम भी हो गया उमर भी हो गई चलो देखो समझो कुश् प्राप्त करना था ऐसा समझे लो पिता से पुत्र की प्राप्ती करनी थी अब पुत्र से पिता की प्राप्ती करनी है यह कौन उल्टा सवाल है भाई कहीं पुत्र से पिता पाइदा होगा का पाइदा नहीं होगा लेकिन खो जा जा सकता है जैसे मान लो हम आप लोगों को पढ़ाते हैं हाँ तो आप जानना चाहों कि भई हमारे पिता जी कौन है तो आप हमारे गाओं महला गली महला आओ गया देश समाज में तो हमारे बारे में पूछोगे भई फलाने पापा कौन है तो लोग बताएंगे तुम्हें पहुंच जाओगे ना समझ रहो ना मतलब हमारे माद्यम से पहुंच जाओगे तो कहने का कुछ ऐसा ही इस question में है कि इसमें जो बिष्टरित फार्म है वो दिया है अभी जो पढ़े हो यह साड फार्म दिया था इसको बिस्तार करना था इसमें साड फार्म का बिस्तार करना था लेकिन बेटा जो आप पढ़ने चल रहे हो उसका बिस्तरित फार्म दिया है उसका बिस्तरित फार्म दिया है उसको साथ फार्म में तुम्हें बदलना है कुजिशन देखो सभी बच्चे यह बताओ सभी बच्चे यह बताओ क्या आप लोग NCRT बुक लिये हो NCRT वाली किताब लिये हो की नहीं लिये हो ना भाया चलो ठीक है लिये हो तो मनोज यादो आदी तिरपाथी अंस यादो रोशन मुकेस परमार कुछ समझ मझ में आ रहा है न एस्यू राजपूत नाम तो तुम्हारा कुछ सम्मान नहीं है लेकिन तुम्हारा काम गड़ बड़ है देखो इदर इसका जो फास्ट कुष्चन है ऐसे है 4X का स्क्वाइर प्लस 9Y स्क्वाइर प्लस 16Z का स्क्वाइर 16Z का स्क्वाइर प्लस 12XY माइनस 24YZ और प्लस 16XY इनको क्या करना है गुड़न खंड ग्याद करना है देखो थोड़ा सा इक्ष्ट्रा दिमाग लगाना पड़ेगा बेटा इसमें थोड़ा सा इक्ष्ट्रा दिमाग लगाना है एकदम थोड़ा सा तो चलें क्यों न लगा लें हम लोग देखो इसका जो बिष्ट्रित फार्म है वो दिया है इसको हमें क्या करना है बिष्ट्रित फार्म से साट फार्म में चेंज करना है तो ठीक है कोई दिक्कत है रानी परसानी की बात है नहीं हम कर लेंगे है चल भाईया आजा इधर ठीक है चलो अब इनको फैलाना नहीं है बटोरना है समझो इधर समझो फलने आओ इधर आओ देखो यह एक आई स्क्वाइर है अभी सूत्र हम यक्स वाई की रूप में बताया थे ना तो यह एक्स का स्क्वाइर है यह वाई का स्क्वाइर है यह जेड का स्क्वाइर है यह टू एक्स वाई है यह टू वाई जेड है और यह टू जेड एक्स है समझ में आया ना विकरम विश्वास अनूप एके अनूप बलराज बॉस नीरज हीना लल्ला ने आदो जीतेंज सिंग वह जीतेंद्र ने बहुत अच्छी कोसिस किया बेरी गुड चलो देखो इधर समझो तो बच्चा एक चीज समझो यहां से तुम यह फार्मूला तो तु से एक्वल्ट टू तो इक्वल उक्वल नहीं होता यार यह भी मोला लुटन्स होता न यह तो कि एक्स वाई प्लस 2 जेडं एक्स वाई भाई जड़ार अर्ट्वी जेड शेड एक्स यह सब्समीका तुम सब जानते ओं कि नहीं यह जांते ओना न जानते हो तो बोलो हाँ जानते हो अखंड प्रताब बताओ जानते हो भाया मोनु सिंग विजय भिंड आकास राय हाँ ठीक है आकास बहुत अच्छे तो इसी तर्ज पे आप यह समझो कि इसका बिक्सित रूप यह दिया है इसे हमें पीछे खीचना है यानि दो यक्स इस मैं ऐसे बात करूं तो तुम्हें इसका सबका वर्गमूल निकालना है तुम्हें क्या करना बेटा इसका वर्गमूल निकालना है रज्जा इसका वर्गमूल निकालना है तो बैया सीधी सी बात है इसका दो चार का वर्गमूल दो आ जाएगा यक्स इस्क्वायर का जब वर्ग मूल करोगे तो यक्स आएगा यानि दो यक्स मिलेगा और जो मिलेगा बच्चा उसका वर्ग कर देना है यानि फाइनल में हमें यहां लिखना है यह दो यक्स इसका हो लिस्क्वायर बोलो इतना समझ में आया कुछ जूइक कोई क्लास 9 पढ़ रही हो और मैथमेटिक्स पढ़ रहे हो गाउं में बड़ा मान सम्मान हूगा फलानमाग लड़कवा साइंस हैं अब फलानमाग लड़कवा कि का कंडीसन है मैथमेटिक्स में उपला नियक वारें सोच रहा है तो पिर आई से न पढ़ पाओगे तो जो मान सम्मान है उसको बनाए रखो पढ़ो इधर ध्यान से दिमाग लगाओ एक बार ना समझ में है दुबारा देखो दुबारा ना एत्ति बारा देखो देखने की चीज है देखते रहो बार बार देखो वीडियो को कई बार देखो आएगा तो यह तुम्हें समझ में आ गया अब देखो यहाँ पे एटन सी आरटी का फुल्फाम कोनों पूछ रहा है बONEY को यह मतलब होता नेशनल और आगरessäर्टी р십 लेशनल आफे आफ एजुकेशनल रिसर्च इंड ट्रेशनेग थीक है नेशनल तुम्हारे बुक में पीछे लिखा होगा देख लो हिंदी में लिखा होगा राश्ट्री एं सर्चिक अन्सवंधान परिसद ठीक है चलो देखो तो यह हो गया अब 9 नाइन वाई स्क्वाइर का वर्गमूल करोगे बैटा तो तीन वाई आएगा तो तीन वाई का स्क्वाइर 12z² का वर्गमूल करोगे तो क्या आएगा चार और जेड का स्क्वाइर ठीक है 12xy 12xy देखो अब अगर तुम को xyz कमान मिल गया तो तुम इसको खुद बना सकते हो वाट्सअप यादो चलो देखो ठीक है इसलिए कहाना कि दिमाग को हमेसा बजी रखो वन्हा इस जिंदगी में बहुत कुछ घटता रहता है और वह घटना है अगर आपके माइंड में आएंगी तो आपका काम कुछ नहीं होने वाला है अंदर इंसान के बहुत बड़ा सागर होता है जो समाज के सामने नहीं दिखता है है ना दबा के रखता है चेरे पर कुछ और दिखता है अंदर में कुछ और होता है समझो यहाँ फिलाल में जो बात कर रहा हूँ इन में से कुछ लोग ऐसे होंगे वो समझ गये होंगे देखो बेटा इर्फान अंसारी अभी नहीं हुई तो यह हाल है हो जाएगी तो क्या होगा देखो इधर यह 12 है ना तो 12 को क्या लिख सकते हो तू मैं बता क्या रहा हूँ यहां देखो यह मैंने जिसको गहरा इसको देख रहा हूँ ना इसको देख रहा हूँ ना देखो हमने यक्स का वाई का और जड़ का यक्स वाई जड़ तीनों सबके मान रखे हैं यह अब हमें दो एक्स वाई क्या करने हैं दो एक्स वाई इनके क्या करना है मतलब इनके फार्म में इसको expand करना है तो हमें क्या करना है इस τοではल को आईसे ही expand करना है मतलब इसका गुड़नखंड करना है समझ रहे हो ना बच्चा जैसे बारा को मैंने लिख दिया दो गुड़े दो ये तीन जो भी लिखा है ऐसे ही करना है तो बच्चा देखो एक दो तो फर्मूला में होता है ये तो confirm है ये दो तो मैंने लिख दिया सुत्रवाला बाकी एक्स और वाई कमान रखना है आपको बस एक्स और वाई कमान रखना है तो राजा देखो एक्स कमान दो आया था और बाबू देखो ये वाई कमान कितना आया था तीन आया था अरे साथ में वाई भी है इसमें एक्स है वो मत भूलना तो समझो तो यहाँ पर यक्स का मान में रखूंगा दो यक्स और वाई का मान में रखूंगा तीन वाई लेकिन एक बात ध्यान देना यह आउकाद से ज़्यादा नहीं होना चाहिए इसका मतलब यह है कि जो तुम सारा मान रखे हो इन सबका गुड़ा करो तो बारा फे ज़्यादा नहीं हो हाँ नहीं तो पता चले कुछ भी रखा तो यहाँ पर टोयल रहे इसका मान अठाई सो जाए मतलब उस से ज़्यादा नहीं हो तो सबी बच्चे मुझे यह बताओ क्या यह साही है बोलो हाँ या नहीं क्या इनका गुड़ा करने पर बारा एक्स वाई आएगा कि नहीं आएगा धर्मावती हाँ आएगा यह नीचे तो मैं सूत्र लग यह लिखा हूँ तुमको समझाने के लिए बाकी सारी कहानी तो ऊपर हो रही है हंकुर राजा पढ़ाई कर लो पढ़ाई कर लो कि अब इसमें बाबू भी है चाचा भी है दादा दादी सब हैं देखो आएगा ना तो ठीक है अब हम दूसरे पर चलते हैं इधर दीख तो रहा है ना माइनस दो देखो फार्मूला वाला दो मैंने रखा है बस केवल सुत्र वाला मैंने दो रखा है इसका काम हो गया अब हम इनको पकड़ रहे हैं अब इनको जो कुछ हो सकेगा करेंगे इनकी सेवा पाती देखो ये दो तो सुत्र वाला था मैंने लिख दिया अब बेटा वाई कमा से जाधा नहीं विए का मन क्या है convenience मैं पैभर अभी यहां तुम को दिखी रहा है बहुत साइन्स के स्टुड़ेंटों आगर संवाइबार कलास को बार बार देखो ये live खतम होने के बाद video youtube पे रहेगा अगर तुम class को like किये रहोगे तब तीन बार देखो चार बार देखो पांच बार देखो चाहे इतनी बार देखो जितने ज़्यादा बार देखोगे उतना बेटर तुम्हें समझ में आएगा ठीक है चलो इतना हो गया आगे बढ़ते हैं ये बात अपने दिमाग में रखो ध्यान से ठीक है चलो अब समझो इतना हो गया अब हमें अभी एक और रखना है लाइश्ट में रखना है वो क्या है हमने इनका इनका मान रख लिया इनका काम सारा हो ही गया था अभी ये बचाया के लिए California पर बहते हैं इसको भी रखलेते हैं उपर साइड में जगा है आगे तो जगा है नहीं इसके आगे तो जगा है नहीं हुझ है दो देरे नेशे का लिख लूंग Michael चिन्न कौन सा लगेगा प्लस का लगेगा अच्छा यह चिन्न कैसे डिसाइड होगा भाई यह यहां समझो यहां थोड़ा गलती है यहां थोड़ा गलती क्या है पहले समझते हैं देखो मतलब कुछ तुम्हें बदलना नहीं कि बदल चिन्न की गलती है देहां से समझो देहा भी वर्ग के रूप में लिखे गए इसलिए वो माइनस था फिर भी पलस हो गया इसमें देखो बच्चा बारा यक्स वाई है यानि इसमें यक्स का भी मान सामिल है यका भी मान सामिल है फिर भी यह पलस में है यानि यहां से हम यह कह सकते हैं कि X और Y दोनों की value positive रखी गई होगी दोनों कमान प्लस में रखा गया था तब ही यह क्या है प्लस में है यहां तोड़ा सोचना पड़ेगा पीछे यहां पर देखो 24 या Y Z है 24 Y Z है यहां पर हमें यह समझ में आ रहा कि जो Y है वो तो प्लस में है क्योंकि अगर Y माइनस में होता तो यहां भी माइनस में रहता Y अगर माइनस होता तो यह भी माइनस कर दिया होता यानि यहां पर जो Z है वो माइनस में था इसका मतलब क्या है जो जड था वो माइनस में था यानि बच्चा ही जो मान तुम फोर जड रखे हो न यही रहेगा लेकिन यह कोश्ठक के अंदर माइनस में रहेगा याद रखना यह यह माइनस का 4z का स्कॉयर किसे ध्यान दो माइनस का 4z का स्कॉयर होगा ठीक है अन्स राज और कौन-कौन यह उतापात मचा रहा है इसे बलाग करो फटाफट तो सभी फटाफट इनको बलाग करो जो फालतू की लोग कमेंट करें बई टेकनिकल टीम वाले तुम लोग क्या कर रहे हो तुम के वाल यह मंतरण के लिए फटाफट बलाग करो इनको सब को बलाग करो इनको नहीं पढ़ना हुने करो देखो यह ठीक है तो यह माइनस फॉर जड़ का स्क्वाइर अब जहां जहां तुमने जड़ का मान रखा वहां माइनस में रखोगे याद रखना तो बच्चा क्या होगा यह यह चिन तो तुम पलफ लगाओगे क्योंकि सूतर है इसलिए पलफ में लगाओगे हां लेकिन यह माइन क्या होगा माइनस फॉर जड़ यहां पर हर जगा जो में में चिन है जैसे देखो यह में चिन है यह है यह है यह है यह है और उसके बाद नहीं है यह सारे चिन मुख्य मुख्य पलस में लगाओगे अंदर के जो कांटेंट है उन्हें माइनस पलस करते ज चिए जहां-जहां जेड कामान रख्था हैं , अब हम इसका मान रखेंगे , 2 ट्रू इंटु जेड जेड का मान क्या है , पहले बता हो . Belton , यह बात चीट कर रहा है , बता जट का मान क्या है , जल्दी बताओ फटाफट देर ना करो जड़ का मान क्या है गदों बोलो जल्दी पांच घंटा मत लगाओ मैं इसको मिटा रहा हूं नीचे वाला हरी केस यादो है यह हीना नाम बड़ा फेमस हो रहा है मैं इसको भी हीनी ना आता हूं रुको और एटी कौन है अंकूर वर्तिका स्रीवास्तो बहुत अच्छे वर्तिका बेरी गुड उजमा नहीं जेड कमानी स्कॉयर में नहीं आपको माइनस फॉर जेड रखना है बस जो पढ़ रहे हैं उन्हें समझ में आ रहा है जो यहाँ पर वही से आया है भगवान भरोसे उनके भगवान है मलिकवान माइनस फॉर जड ठीक है और यक्स कमान क्या है यहाँ से तुमने देखा था यक्स कमान है बच्चा दू यक्स अब मैं इसको मिटा दूँगा नीचे वाला फार्मूला जिस पर मैंने इसको रख करके किया था गीता जी तेंद्र आसी से दुबंसी क्वाल्टिक्स गर्ल नाम अजीब अजीब सा है गौरो तुबह में यादो अच्छा बताओ समझ में आ रहा है जो तो दिल से समझ रहा है और कलास में सुरू से जुड़ा है उसे तो आएगा और जो अभी अभी आया है इदर उदर बक्चती कर रहा है आपर क्या बोलते हैं उसे बातचीत जिसे बकईती बोलते हैं बकईती कर रहा है उसे ना आएगा तो बातचीत ना करो समझो अब बच्चा ये सब जितना हमने इक्सपेंड किया है मैंने अभी बताया था ना कि अ लेकिन A में का है A में आंसर से question लाना है यानि लड़कों के माध्यम से पिता जी की कोज करना है यह तुम्हें समझ में आ रहा कि नहीं आ रहा समझ में तो यह था तो अब हम क्या करेंगे इसका आंसर एक लाइन में आएगा सब में से एक एक ले लेंगी यह दो यक्स और यह क्या हो जाएगा बच्चा 32 कवाई यह जेड माइनस में आएगा की नहीं जेड माइनस में आएगा क्य Grad कमान माइनस में है तो माइनस का 4 जेड इसका हो जाएगा whole square अब कईसे हो जाएगा मैंने बताने वाला हूँ अभी तक मैं तुम्हें यही समझा रहा था यह तुम्हारा एक आंसर हो गया चाहे तो तुम इसको आंसर लिख दो बच्चा या फिर राजा तुम इसका होल स्कॉयर है तो तुम इसे ऐसे भी कर सकते हो थोड़ा और एक्स्प करता है लेकिन ज्यादा अच्छे से करना है तो इसको नीचे वाला लिखो कि आमन राज बिटा अपनी मम्मी से पूछो एक बार पूछो उन्होंने देखा आए कि नहीं जो तुम बोल रहे हो हूं पूछ के मुझे कल बताना है वह से तुम्हारा कमेंट कोई और नहीं पूछ के मुझे बताना कला कुछ ऐसे ना जायत अवलाद है जो पैदा हो गया गलती से गलती मतलब इनके माबाफ ने किया जहले पूरी दुनिया कमाल की बात है क्या किया जाए नहीं क्या करोगे लिख लो इसको हो गया आपका यह कुश्चन नंबर फाइब का फर्स्ट हो गया इसका सिकेंड थार्ड और फोर पार्ट कितने बच्चे कर लेंगी जल्दी बोलो यस तभी बच्चे बोलो यस क्या आप इसके बच्चे हुए पार्ट कर लेंगे हां वही सच बोल रहा हूं मैं गलती दो लोग कर रहे हैं जेल पूरी दुनिया रही यह जिन्दगी क्लास का टाइम जानते हो क्या आप क्लास का टाइम जानते हो अफोestion दे रहा हूं आपको देखो कम्यूंटी में में उसमें तुम यास याणीव करो जो कलास का टाइम जानता है वो बोले यास जानते हो बच्चा सभी जानते हो ठीक है बेटा देखो कलास का जो समय है वो मैथमेटिक्स का साम को साथ बज़े से शुरू होता है खतम होने का कुछ कहा नहीं जा सकता जैसे मूड रहेगा जैसे टॉपिक रहेगा जैसे नालायक बच्चे जुड़ेंगे उसी आधार पे होता है मतलब 40 मिनट 45 मिनट एक गंटा आधा गंटा कैसे भी होता लेकिन साम साथ बजे होता है अगर कभी-कभी मैं जिन्दगी में बैस्त हो जाओं अपनी प्रस्नल लाइफ में वैसे तो मेरी प्रस्नल लाइफ कुछ बची है नहीं आप देखते होंगे 365 दिन में मैं लगबाग 350 दिन तुम्हारे सामने आता हूं साल बर में 10-15 दिन चाया इधर उधर हो जाओं तो टाइम होई है कभी-कभी थोड़ा लेट हो जाता है तो आप लोग उसे समझा करो अपने अनुसार कि हाँ थोड़ा लेट है आज चुरू होगा बाद में तो सारी सूचना हम आपको टेली गराम चैनल पर दे देते हैं ऐसा नहीं कि यूटूब पर हार दम वीडियो बन को दे देते हैं ठीक है तो आप लोग एक काम कर सकते हो तो पीवी और मिल जाएगा सबसे ऊपर उसे देख लेना उसमें मैंने खुद बताया सब कुछ की डेली कराम क्या है कैसे क्या होता हो था मैंने बताया है आल वीडियोज इनका नाम है बिटा देखो हमारा नाम है राज कुमार यादो और यह जो चैनल का नाम है जिसे तुम यूटूब पे सर्ज करोगे वह है पीवियर स्टूडिय यह मैं लिख रहा हूं पीवियर स्टूडियो लिखोगे कुछ बच्चे लिखते हैं तब भी आता है पता नहीं क्या का लिख देते हैं आज आता है यूटूब जानता है इतने बच्चे हैं अच्छे नहीं है तो कुछ भी लिखने सा आता हूँ ठीक है संजय कुमार कोई बात नहीं आपकी सोच इतना दिन से पांच बजे बजे एक चीज और सुन लो आज आप लोगों के लिए एक बात बता रहा हूं आप लोग एक काम करो जो बच्चे जिनका कलास छूट गया है वो रच्छा बंधन के बाद से इस चैनल पर अपना रिवीजन कर पाएंगे बेटा पीवियार स्टडी टू पॉइंट जीरो तो हो गया का 3.0 पर ठीक है जिन बच्चों का कलास चूट गया है जैसे आज आज आपका 24-25 कलास हो रही है इसके पीछे का जो बच्चे नहीं देखे हैं वो दो जगा कलास पा सकते हैं पहला तो पीवियार स्टडी का टेलीगराम चैनल पर सारी कलास भेजी गई है वो को लिंक के जाएगा इसका पूरा नाम है पीवियार स्टडी 3.0 इसकूल इसमें एक वर्ड और तुम्हें मिलेगा इसकूल वर्ड लगा होगा क्योंकि यह एकडमी खवालों के लिए चैनल है इस पर रिवाइच कर सकते हो इसे जाके अभी तुरन सब्सक्राइब कर लें तुरन जाके कि सभी बच्चे याद रखे तुम्हें एक पूटी कोडी कभी नहीं देना बिल्कुल फ्री पढ़ना है लेकिन दो काम करना है तुम्हें हम फ्री पढ़ाएंगे तुमसे हम दो उमीद करते हैं पहली कि तुम डेली हर एक कलास को लाइक करोगे दूसरा कलास के वीडियो को अपने वाटसब पर वाटसब गरूप में जो भी तुमारे चिला मुला जूड़े हैं तुम ही जानते हो कि किस से खारते हो कब सब उनको बेजना जबर जस्ती वेजना वो नहीं देखे तब वह रोज बेज़ो बेजो मतलब कोई ने कोई देखेगा इस्कूल का गुरूप बना है कोचिंग का बना है कहीं भी हर जगा बेजो आपका जो एकाउंट है सोसल मीडिया का जिसमें तुम लोग अपनी सारी एक्टिंग दिखाते वाइसे ऐसे करके उसमें भी भेज दिया करो वो लोग भी पढ़ लेंगे कभी-कभी जो तुम लोग क एक चीज यह है कि क्या बतने वाला था मैं भूल गया खुदी कलास में टाइम सेहा करो नहीं बहुत मार पड़ेगी भी जान लो देर में आओगे तो घड़ पड़ है और जो साइंस का पीडियाफ है बच्चा जब चैटर खतम हो जाता तो मिल जाती है लेकिन मुझे उसको दूसरे चैटर का साइंस में पीडिया पंदरा अगस तक मिल जाएगा फंदरा अगस तक मिल जाएगा ठीक है मिल जाना था पहले ही मिल जाएगा लेकिन टेंसन मदलो चलो अस्वनी कुस्वाहा आप लोग यह बताओ मेरी बात सबको समझ में आई भई आप कहां कहां से जुड़े हो यह बताओ तो किवल एक मिनिट बात करेंगे बस आपका जिला कौन सा है और राज्य कौन सा है जल्दी बताओ बादर खान यूपी के आज हम गड़ से जुड़े हैं और को यह निमन देखो बबू जीला और राज्य दोनों बताओगे तब ही मैं बोलूंगा अगर तुम सिर्फ एक बात बताओगे तो मैं नहीं बोलने वाला हूँ अच्छा लगता है कि यहां बच्चे दूर दूर से जुड़े हुए हैं बहुत मेहनत कर रहे हैं झो यहां पे चिला रहा हूं कमरे में एक बंद कमरा सा है चार त्रफ सुनसान दिख रहा है बूद बंगला जैसे लगा यह लेकिन फिर भी मैं चिला रहा ह हूं इतने äंक हमारे इतने नालाइक बच्चे हैं सारी परसनल चैटिंग आके इसमें यूटूब में करते हैं मैं देखता हूं रोज और तुमको क्या लगता है कि अकेले हैं कि तीन लाख बच्चों की फैमिली है तीन लाख भैजाबाद आयोध्या से विकास परजापती जुड़े हैं यूपी के गोरखपूर से आजय जुड़े हुए भई यूपी के इटावा से कुसुमलता जुड़ी हुई है और राजस्थान के करोली जिले से जुड़े हुए हैं रामबली गुरजर अखंड प्रताप जी उत्तर परदेश के सरवस्ती से हैं रहताज के बिहार से आल वीडियो जुड़े हैं और अस्वनी कुस्वाहा यूपी के गाजीपूर से हैं और बिहार के बांका से प्रिया कुमारी जुड़ी हुई हैं अंस यादो नहीं मालूम है इनको खुदे नह यूपी से मुष्कान यादो जुड़ी हुई है नालंदा बिहार से हरी कृष्णा जी जुड़े हुए हैं मीरा वारवंकी यूपी से हैं आधितिरपाथी भईया यह इनका आधितिरपाथी नाम से कमेंट है इनका रियल नाम है प्रीति विसकर्मा यह रीवा के मद्द पर नहीं है बहादर खान तुम्हारा भी कुछ चल रहा बैच्छा मैं समझ रहा हूं तुम लोग के बंद में दिल में क्या चल रहा है तो लगबग हो गया सबका कि किसी का बचा है अभी बचा तो सब को है अब इतने बच्चे कमेंट करें दो तीन सो बच्चे सबका कमेंट बहुत तेजी के साथ निकल जाता है कमेंट पढ़ने में मुझे बहुत दिमाग पकाना पड़ता है तो ठीक है फिर आगे कलास सब्सक्राइब करेंगे ऐसे जुड़ते रहो सर्मा जी यूपी अध्य से जुड़े हैं फ्री गेमिंग जी यूपी जौनपूर से हैं अंकित कुमार बदोही से हैं मोहित जी पन्ना से हैं पन्ना मध्य परदेश का एक जिला है क्यों भाई सही बोल रहा हूं ना राची ज जॅब बड़े बाकी जी आ जिन में से कभी कभी आ जाते हैं जैसे आपका बौद में वाकि अगर पूरे चनल पर देखा जाए टोटली तो हमें लगता है कि सभी राज्यों से हैं पूरे देश से हैं कोई ऐसा राज्य बचा नहीं जहां से कोई बच्चा नहीं